21 मई और 22 मई का दिन कुंभ राशि के लोगों के लिए कैसा होने वाला है। जय माता दी दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे YouTube channel में। आज की इस वीडियो में मैं बात करूंगी इन दो दिनों के कुंभ राशि फल के बारे में। कुंभ राशि के लोगों के लिए दो दिन कैसे रहेंगे, इन दो दिनों में ग्रहों की स्थिति क्या होगी, नक्षत्र क्या होंगे, योग क्या बनेंगे, किस तरह के परिवर्तन आपको अपनी दिनचर्या में देखने को मिलेंगे, जानेंगे सब कुछ विस्तार से। इसलिए वीडियो को लास्ट तक जरूर देखें और चैनल पर पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब करके जुड़ जाएं हमारे चैनल के साथ। तो चलिए सबसे पहले इस दिन के तिथि, नक्षत्र और योग के बारे में हम चर्चा कर लेते हैं। 21 मई ये दिन मंगलवार का दिन है और ये शुक्ल पक्ष की त्रयोदशी तिथि शाम साढ़े पाँच तक है, उसके बाद चतुर्दशी तिथि लग जाएगी। चित्रा नक्षत्र रहेगा जो सुबह तक ही है और फिर स्वाति नक्षत्र साढ़े पाँच बजे से रहेगा। व्यतिपात नाम का योग दोपहर तक, उसके बाद बनेगा वरियान नाम का योग जिसके स्वामी होते हैं कुबेर भगवान। चंद्रमा तुला राशि में है, सूर्य वृषभ राशि कृतिका नक्षत्र में। इसके अलावा इस दिन रवि योग बना हुआ है। और इस दिन के अगर राहु काल के समय की बात करें, जिस समय अवधि में आपको कोई नया कार्य, कोई शुभ कार्य नहीं करना है, तो वो समय होगा शाम को तीन बजकर तैंतालीस मिनट से पाँच बजकर छब्बीस मिनट तक। अब 22 मई का दिन, तो 22 मई का दिन ये शुक्ल पक्ष की शुक्ल पक्ष की चतुर्दशी तिथि है और बुधवार का दिन है। इस दिन विशाखा नक्षत्र रहेगा। स्वाति नक्षत्र सुबह सात सैंतालीस तक है, उसके बाद विशाखा नक्षत्र लग जाएगा। और ये स्वभाव से नक्षत्र बहुत ही ज़्यादा मैत्रेय स्वभाव का, साधारण स्वभाव का कह सकते हैं। वरियान नाम का योग दोपहर तक इस दिन भी है, जिसके स्वामी कुबेर हैं। उसके बाद परिघ योग लगेगा। चंद्रमा तुला राशि से निकलकर आज वृश्चिक राशि में जाएंगे। सूर्य वृषभ राशि कृतिका नक्षत्र में। इसके अलावा रवि योग इस दिन बना है। अगर इस दिन के राहु काल के समय की बात करें तो वो दोपहर बारह बजकर अठारह मिनट से दो बजकर एक मिनट तक रहेगा। ये हो गई हमारी ग्रहों की स्थिति। अब इनका जो प्रभाव है वो किस तरह से देखने को मिलने वाला है, चलिए जानते हैं। पहले बात करेंगे 21 मई के बारे में। तो देखिए 21 मई आपके हेल्थ की अगर सबसे पहले बात की जाए तो हेल्थ के लिए आपके काफ़ी अच्छा रहने वाला है और आप अपनी हेल्थ को लेकर काफ़ी ज़्यादा सक्रिय भी रहेंगे। यानी आप खुद से अपनी हेल्थ को अच्छा रखने की कोशिश करेंगे। आप ये चाहेंगे कि आपके हेल्थ इश्यूज़ जो हैं वो ख़त्म हों और अपने आप को आप फिट कैसे रख सकते हैं, इस तरह की चीज़ों पर ध्यान देंगे। और इसके लिए सबसे अच्छी चीज़ क्या है, मेडिटेशन, योग। ये सबसे ज़्यादा फ़ायदेमंद आपके लिए रहेगा, मेंटली फिजिकली दोनों तरीके से। इस दिन कोई बेहतरीन विचार आपके मन में आ सकता है और ये आपको काफ़ी फ़ायदा भी दिला सकता है। देखिए चंद्रमा कहाँ है, नवम भाव में, भाग्य भाव में, और चंद्रमा की दृष्टि कहाँ है, तीसरे भाव पर। तो आज अपनी हर एक चीज़ को आप प्राथमिकता देंगे, अपने हर एक काम को प्राथमिकता देंगे। आप में से कुछ लोग मेहनत ज़्यादा करेंगे, ज़्यादा मेहनत करने की आवश्यकता होगी, काफ़ी ज़्यादा अपने आप को एनर्जेटिक भी फील करेंगे।
लेकिन कई बार क्या होता है, जब ज़्यादा एनर्जी होती है तो गुस्से का कारण भी आपके लिए बन सकती है। तो अपने गुस्से पर थोड़ा कंट्रोल करके चलें। जब आप बहुत ज़्यादा उत्तेजित होते हैं तो गुस्सा भी कहीं ना कहीं कुछ चीज़ों को लेकर आ जाता है। तो गुस्से पर नियंत्रण बनाकर रखें और ख़ासकर ऐसी स्थिति में जब कोई आपको तनाव दे रहा हो, जब कोई आपको मेंटली टॉर्चर कर रहा हो, ऐसी स्थिति में जब आप घर से निकलते हैं तो जब सुबह को आप घर से निकलेंगे तो बड़ी प्रसन्नता के साथ निकलेंगे, आनंद की प्राप्ति के साथ निकलेंगे, पॉजिटिव वाइब्स आपके साथ होंगी। और अगर आप अपनी पॉजिटिव वाइब्स को बरकरार रखना चाहते हैं तो अपने परिवार के साथ वक्त ज़रूर बिताया करें। आपके पेरेंट्स हो गए, आपके घर के बड़े बुजुर्ग भी हो गए, परिवार के सारे सदस्य हैं जो भी, तो एक वक्त जो है घर में दिन में ऐसा ज़रूर होना चाहिए जिस वक्त आप उनके साथ समय बिता सकें। ये एक बहुत ही अधिक पॉजिटिव वाइब्स आपके लिए क्रिएट कर सकता है। शाम का समय सबसे ज़्यादा शुभ है आपके लिए और इस दिन ब्लू कलर पहनना बेहद शुभ रहेगा। ब्लू कलर के कपड़े पहने, ये आपको किसी भी तरह के तनाव से निपटने की शक्ति देगा। आज आपका प्रिय आपको खुश रखने के लिए कुछ खास ज़रूर करेगा और इस दिन आपका जो वैवाहिक जीवन है वो बहुत ही ज़्यादा बहुत ही ज़्यादा सुंदर होने वाला है। रोमानियत से भरा रहेगा, ताजगी भरा रहेगा। तो आपके लिए आज का दिन काफ़ी ज़्यादा अनुकूल बना हुआ है और इस राशि के जो कारोबारी हैं उनको आज अपने साझेदारियों पर ध्यान रखना है। अगर आपके कुछ साझेदार हैं तो कार्यक्षेत्र में आपके लिए आज चीज़ें अच्छी हैं, ठीक हैं। आप चीज़ों को समझकर बड़ी आ, आ, अच्छे तरीके से उनको ठीक करने की कोशिश करेंगे और उन पर काम ठीक से उन पर ध्यान भी देंगे। देखिए, अपने फैसले ना बच्चों पर थोपे नहीं, इससे क्या होता है कि नाराज़गी बढ़ती है। बेहतर होगा कि आप उन्हें अपना पक्ष समझाएं ताकि वे उसके पीछे की वजह को समझकर आपकी बात को आसानी से स्वीकार कर सकें, ना कि थोप सकें। तो इस चीज़ को थोड़ा सा आपको अवॉइड करना होगा अगर आप ये कर रहे हैं तो। उनकी बातों को समझें और अपनी बातों को उनको ध्यान से समझाएं। अगर ऐसा करेंगे तो दोनों ही तरह से चीज़ें जो हैं वो अच्छी रहेंगी। तो इसलिए छोटी छोटी चीज़ें हैं, इनको आपको ध्यान रखना है। अब 22 मई की बात कर लेते हैं कि 22 मई का दिन आपके लिए कैसा है। तो चंद्रमा सुबह तक को सुबह तक तो रहेंगे तुला राशि में ही, उसके बाद चले जाएंगे वृश्चिक राशि में। मंगल के साथ होंगे, मंगल की राशि में होंगे वृश्चिक राशि में, जो कि आपका टेंथ हाउस है और ये होता है आपके कर्म का भाव। तो ये दिन क्या होगा, आपके वित्तीय क्षेत्र में उत्पादक बढ़ाने का दिन है, आपकी सोचे हुए कार्यों को पूरा करने का दिन है। एनर्जी बढ़ेगी, पूर्णिमा भी आने वाली है, चतुर्दशी तिथि रहेगी, पदोन्नति मिलने का योग भी बनेगा आपके कार्यक्षेत्र में, काफ़ी ज़्यादा शुभ रिजल्ट देखने को मिलेंगे। आपके अंदर एक जो समर्पण की भावना है वो काफ़ी ज़्यादा आपको लोगों के बीच में एक लोकप्रियता बनाने का कार्य करेगी और आपको जो अपने काम हैं उनके द्वारा अच्छे रिजल्ट भी मिल पाएंगे। अगर आप शेयर मार्केट से जुड़े हुए हैं तो शेयर मार्केट में निवेश करना अच्छा है, क्योंकि आज इससे आपको अच्छी आमदनी के संकेत हैं। देखिए, झटपट पैसा कमाकर अमीर होने की ना सोचें, इस जो मन में होता है, अमीर हर कोई होना चाहता है, लेकिन ऐसा दिमाग में ना लाएं कि झटपट पैसा कमाएं और अमीर हो जाएं, बल्कि एक सुरक्षित चीज़ों की तरफ चलें। निवेश करना है तो सुरक्षित निवेश करें, ऐसे विकल्प चलें चुनें जहां जोखिम बहुत ज़्यादा ना हो, जिनमें लाभ होना निश्चित हो, थोड़ा हो लेकिन लाभ हो। इसलिए किसी भी काम को करने से पहले, चाहे वो इन्वेस्टमेंट है चाहे कुछ भी, हर एक बात का जायजा अच्छे से ले लें कि इसमें जोखिम कितना है और प्रॉफिट कितना है। अगर आप आज सही फैसला लेंगे तो अगले दस साल में आप अपने आप को सही सबसे ज़्यादा सुखी इंसान पा सकते हैं। अपने पसंदीदा कामों में आज आपको अपने जीवन साथी का सपोर्ट भी मिलेगा। उनके सपोर्ट से आप आनंद की प्राप्ति कर पाएंगे अपने काम में और आपके कामों के जरिए आपको आगे बढ़ने के मौके भी मिलेंगे। साथ ही साथ आपके रिश्ते भी मजबूत होंगे, अधिक मजबूती आएगी आपके रिश्तों में भी। तो उचित यही है कि अपने मन के भावों को अपने साथी को जरूर अवगत कराएं, एक दूसरे के साथ अपने विचारों का आदान प्रदान जरूर करें। इससे आपकी बॉन्डिंग अच्छी होती है, चीज़ों को सही तरीके से समझने की परख भी आपके लिए होती है और उससे आपको अच्छे परिणाम भी प्राप्त होते हैं। तो इसलिए छोटी छोटी चीज़ें हैं लेकिन बड़े काम की हैं, जिससे आपका जीवन सुखमय हो जाता है। तो कुल मिलाकर दोनों दिन अच्छे हैं, शिक्षा के लिए भी दोनों दिन अच्छे बने हुए हैं। आपका मन भी पढ़ाई में लगेगा और बहुत ज़्यादा बिजी भी इस राशि के स्टूडेंट्स रह सकते हैं। तो दोस्तों, और अधिक ऐसी जानकारियों के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें।